इस वीडियो में हम Square Root निकालना सीखेंगे, वर्गमूल निकालना सीखेंगे और इस वीडियो में हमने जितने क्वेश्चन लिए हैं ये सारे क्वेश्चन रेलवे ग्रुप डी में आए हुए प्रश्न हैं। आज हम ऐसे क्वेश्चन को बनाने का बहुत ही आसान तरीका सीखेंगे जिससे आप कम से कम समय में ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। ये हमारा पहला क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है तीन पे पावर अड़तीस और प्लस तीन पे पावर उनचालीस। इसका निकालना है हमें Square Root मतलब वर्गमूल। इसका सबसे आसान तरीका क्या है, यहाँ पे आप देखेंगे तीन जो है वो कॉमन है तो तीन यहाँ पे हम कॉमन ले सकते हैं। और पावर में क्या है, यहाँ पे तीन पे पावर अड़तीस और यहाँ पे तीन पे पावर उनचालीस है तो अड़तीस तक हम कॉमन ले सकते हैं। तो मतलब तीन पे पावर अड़तीस हम यहाँ पे कॉमन ले सकते हैं। जब हम तीन पे पावर अड़तीस कॉमन ले लेंगे तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, यहाँ पे तीन पे पावर अड़तीस पूरा खत्म हो जाएगा तो एक बचेगा, प्लस यहाँ पे तीन पे पावर अड़तीस हट जाएगा तो हमें मिलेगा कितना, सिर्फ एक तीन, मतलब यहाँ पे उनचालीस है इसीलिए हम यहाँ पे एक तीन लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन पे पावर अड़तीस वन प्लस थ्री, हमने ये जो निकाला ये पूरा रूट के अंदर होगा क्योंकि हम क्या निकाल रहे हैं, हम यहाँ पे Square Root वर्गमूल निकाल रहे हैं। तीन पे पावर अड़तीस प्लस तीन पे पावर उनचालीस का मतलब ये पूरा रूट के अंदर है, इसका हमें वर्गमूल निकालना है। सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तीन प्लस एक इक्वल टू चार मिलेगा। गुना का साइन लेंगे क्योंकि ब्रैकेट के बीच में गुना का साइन होता है, और यहाँ पे तीन पे पावर अड़तीस है, ये पूरा रूट के अंदर है, ये पूरा रूट के अंदर है। तो चार का रूट क्या होता है, चार का रूट होता है दो, गुना का साइन लिखेंगे, यहाँ पे तीन पे पावर अड़तीस है तो हम क्या करेंगे, पावर को आधा कर लेंगे। जब रूट निकालेंगे तो पावर को आधा कर लेंगे। तो यहाँ पे तीन पे पावर अड़तीस का मतलब तीन पे पावर उन्नीस, अगर दो से भाग देंगे तो अड़तीस उन्नीस हो जाएगा। तो यहाँ पे ये जो है दो गुना तीन पे पावर उन्नीस, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, मतलब इस संख्या का वर्गमूल जो है वो ये होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन रेलवे ग्रुप डी में दो हज़ार अठारह में पूछे गए थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्गमूल से इस तरह के क्वेश्चन अभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है, इस क्वेश्चन में दिया गया है तीन पे पावर चौंतीस प्लस तीन पे पावर पैंतीस, इसका हमें निकालना है वर्गमूल, मतलब ये जो है रूट के अंदर होगा। यहाँ पे तीन पे पावर चौंतीस और यहाँ पे तीन पे पावर पैंतीस है, तो यहाँ पे हम तीन पे पावर चौंतीस को कॉमन ले सकते हैं। तीन पे पावर चौंतीस को जब हम कॉमन लेंगे तो यहाँ पे ये पूरा हट जाएगा तो एक बचेगा, प्लस यहाँ पे बचेगा एक तीन, ये पूरा रूट के अंदर होगा। इसे हम क्या लिख सकते हैं, तीन एक चार और गुना तीन पे पावर चौंतीस, ये पूरा रूट के अंदर है। इसे सॉल्व करेंगे तो चार का रूट क्या होता है, दो होता है, गुना तीन पे पावर चौंतीस है तो चौंतीस का हम आधा कर लेंगे मतलब सत्रह, तो तीन पे पावर सत्रह हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। इस तरह के क्वेश्चन अभी सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब हम सीखेंगे कि बड़ी बड़ी संख्याओं का वर्गमूल हम आसानी से कैसे निकाल सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
ये जो क्वेश्चन आप बोर्ड पे देख रहे हैं, ऐसे क्वेश्चन 2018 में आरआरबी ग्रुप डी में कई बार पूछे गए थे। यहाँ पे 37249 दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है 37249, इसका हमें निकालना है वर्गमूल मतलब Square Root. ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका क्या है, हम पीछे से दो अंक का पेयर लेंगे। जब हम दो अंक का पेयर लेंगे तो यहाँ पे तीन अंक हमें मिलेगा। अगला स्टेप क्या होगा हमारा, एक से लेके नौ तक के स्क्वायर में किस किस संख्या के स्क्वायर के लास्ट में नाइन आता है। जैसे दो का स्क्वायर करेंगे तो हमें यहाँ पे चार मिलेगा, तीन का स्क्वायर करेंगे तो हमें यहाँ पे नौ मिलेगा, चार का स्क्वायर करेंगे तो हमें यहाँ पे सोलह मिलेगा। इस तरह किस किस संख्या के स्क्वायर में एक से लेके नौ तक किस किस संख्या के स्क्वायर में लास्ट में इकाई अंक पे नौ आता है वो संख्या हम लेंगे। तो यहाँ पे हम कौन सा संख्या लेंगे, किस किस संख्या के स्क्वायर में नौ आता है, यहाँ पे हम तीन लेंगे, सात भी ले सकते हैं, सात का स्क्वायर होता है उनचास जिसके इकाई अंक पे नौ आता है। तो एक तीन है और दूसरा सात है। अगला स्टेप क्या होगा हमारा, थ्री सेवन टू जो है हम एक ऐसी संख्या लेंगे जिसका स्क्वायर तीन सौ बहत्तर आता हो या फिर तीन सौ बहत्तर के आसपास आता हो। जैसे अगर हम बीस का स्क्वायर लेते हैं तो हमें यहाँ पे कितना मिलेगा, चार सौ मिलेगा। चार सौ जो है वो तीन सौ बहत्तर से ज़्यादा है। हम एक नंबर कम करते हैं, जैसे अगर उन्नीस का स्क्वायर लेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेगा तीन सौ इकसठ। तो तीन सौ इकसठ जो है वो तीन सौ बहत्तर के आसपास है, तो हम संख्या लेंगे उन्नीस। यहाँ पे भी लिखेंगे उन्नीस, यहाँ पे भी लिखेंगे उन्नीस, या फिर ये संख्या हमारा आंसर है या फिर ये संख्या हमारा आंसर है। मतलब इस नंबर का रूट या फिर एक सौ तिरानवे होगा या फिर एक सौ संतानवे होगा। तो हम डिसाइड कैसे करेंगे कि दोनों में से कौन सा नंबर सही है। तो यहाँ पे जो संख्या हमने लिया है उन्नीस, इससे हम एक अंक बढ़ाएंगे मतलब बीस, और दोनों को आपस में गुना कर देंगे। उन्नीस को एक अंक बढ़ाया हमने बीस, इन दोनों को आपस में गुना करेंगे तो उन्नीस दूनी होता है अड़तीस, और यहाँ पे एक जीरो लगा देंगे तो तीन सौ अस्सी आ रहा है। तो तीन सौ अस्सी जब आ रहा है मतलब इससे ज़्यादा आ रहा है, तो हम छोटी वाली संख्या को आंसर लेंगे। अगर इससे कम आता तो हम बड़ी वाली संख्या को आंसर लेते। तो यहाँ पे तीन सौ अस्सी तीन सौ बहत्तर से ज़्यादा है तो हम छोटी वाली संख्या को अपना आंसर लेंगे, मतलब एक सौ तिरानवे जो है वो हो जाएगा हमारा आंसर, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन Square Root से पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। यहाँ पे एक संख्या दिया गया है three nine two zero four, यहाँ पे संख्या दिया गया है three nine two zero four, इसका हमें निकालना है वर्गमूल। हम कैसे निकालेंगे, दो नंबर लेंगे और यहाँ पे तीन नंबर मिलेगा। हम क्या करेंगे, ऐसी संख्या का स्क्वायर लेंगे जिसका इकाई अंक चार आता हो। जैसे दो का इकाई अंक चार आता है और आठ गुना आठ करेंगे तो चौंसठ होता है, इसका भी इकाई अंक पे चार आता है, तो दो और आठ लेंगे।
हम एक ऐसी संख्या लेंगे जिसका स्क्वायर तीन सौ बानवे के आसपास या फिर तीन सौ बानवे हो। तो हम 20 का अगर स्क्वायर लेते हैं तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा 400। अगर हम 19 का स्क्वायर लेते हैं तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा तीन सौ इकसठ। तो हम 19 ले सकते हैं जो तीन सौ बानवे के आसपास है। 20 का स्क्वायर 400 हो जाता है, इससे ज़्यादा हो जाता है। हम यहाँ पे कौन सी संख्या लेंगे, 19 लेंगे। तो हम दोनों साइड में 19 लिख देते हैं, या फिर हमारा आंसर एक सौ बानवे होगा या फिर एक सौ अंठानवे होगा। तो हम कैसे डिसाइड करेंगे, इस नंबर को एक अंक बढ़ाएंगे मतलब 20 गुना करेंगे उसी संख्या में, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा तीन सौ अस्सी। तीन सौ अस्सी जो है वो इससे छोटा है, ये नंबर जो है उससे बड़ा है, तो हम कौन सा नंबर लेंगे अपना आंसर, बड़ा वाला नंबर आंसर लेंगे। अगर ये नंबर इससे छोटा होता, छोटे वाले नंबर को आंसर लेते, पर यहाँ पे ये संख्या इससे बड़ी है तो हम बड़ा वाला नंबर आंसर लेंगे, मतलब एक सौ अंठानवे हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। ये सारे क्वेश्चन रेलवे ग्रुप डी में पूछे गए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इस मेथड से ऐसे क्वेश्चन को कम से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं।